Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्कूल COUNSELOR की वैकेंसी काफ़ी टाइम बाद आई है, तो उसकी बात करने वाले हैं। स्कूल COUNSELOR की पोस्ट है इसमें, साथ में इसमें पीजीटी psychology की पोस्ट है और नर्सेस की पोस्ट है, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन की पोस्ट है, इंस्ट्रक्टर की, फिजिकल एजुकेटर की, बहुत सारी पोस्ट हैं। तो वीडियो स्किप मत करना, देख लेना। सैलरी इसमें मिलेगी आपको 7.2 लाख पर एनम। काफ़ी अच्छी सैलरी आपको एज अ COUNSELOR या as a PGT psychology या अदर फील्ड में मिल रही है। सैलरी सेम है, 7.2 लाख पर एनम। फ्रेशर्स एलिजिबल है, रिटन एग्जाम है नहीं, ओनली इंटरव्यू बेसिस पर आपका इसमें सिलेक्शन होना है इन सभी पोस्टों में। तो बात कर लेते हैं वैकेंसी की। पहले जो वैकेंसी है वो है मिडल एंड प्राइमरी टीचर की या फिर पीजीटी की बात कर लेते हैं, जिसमें आपकी आप बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, PGT, mathematics, chemistry, biology, general science, social science, computer, geography, accountancy, business history, psychology, pol science, history, English literature, Hindi, Sanskrit, बहुत सारी है, ठीक है, स्पेनिश, मैंडरिन। तो काफ़ी इसमें वैकेंसी इसमें दे रखी है और क्वालिफिकेशन भी लिखी हुई है, यहाँ पढ़ लेना, master and bachelor degree in relevant subject और बीएड वगैरह करा हो आपने पीजीटी के लिए तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। बाकी मॉन्टेसरी की भी इस वैकेंसीज हैं, डिग्री डिप्लोमा या पीजी सर्टिफिकेशन करो आपने अर्ली चाइल्डहुड में तो मॉन्टेसरी में भी अप्लाई आप कर पाओगे, अभी किंडर गार्डन में। और बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट है इसमें, आ, बात करते हैं और, और भी हैं, देखो इसमें आ, अभी देखते हैं कौन सी है, एक मिनट एक मिनट, हाँ, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन ऑफिसर की पोस्ट है। उसके बाद भी लाइब्रेरी इन्फॉर्म, एक मिनट रुको, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन ऑफिसर की पोस्ट भी है और काफ़ी उसमें अलग अलग पोस्ट उन्होंने दी हुई है, ठीक है। तो नर्सेस की पोस्ट भी है, बीएससी नर्सिंग मांगे, लेकिन देखो नर्सेस के लिए जो पोस्ट है नर्सिंग पोस्ट में एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, बता दूँ आपको पहले ही। जो पोस्ट नर्सिंग की है उसमें एक्सपीरियंस मांगा है आपसे 3 ईयर का, आपने बीएससी एमएससी नर्सिंग करी हो तो आप अप्लाई कर पाओगे। बाकी पोस्ट है इंस्ट्रक्टर की, जिसमें आर्ट एंड ड्रामा मांगा है और साथ में आपने योगा वगैरह से अपना मास्टर्स करा हो तो आप इंस्ट्रक्टर में अप्लाई कर पाओगे। बाकी एक पोस्ट और है स्टूडेंट COUNSELOR की, आपने अपना मास्टर्स करा हो psychology में या फिर आपने मास्टर्स नहीं करा है तो आपने बैचलर तो करा ही हो अपना psychology में तो अप्लाई कर पाओगे। और साथ में with training in either clinical counselling psychology में आपने ली हो तो अप्लाई कर पाओगे। अगर आपने मास्टर सिंपल psychology में करा है, अगर बीए psychology में करा है सिंपल तो भी अप्लाई कर पाओगे। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है फैमिली काउंसलिंग या फिर साइकोथेरेपी में तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, आपका सिलेक्शन नहीं होगा ऐसे, ठीक है। यानी कि फ्रेशर्स एलिजिबल है और जिनके पास फैमिली काउंसलिंग और साइकोथेरेपी में एक्सपीरियंस है उन्हें प्रेफरेंस मिलेगी। बाकी M A M S C psychology, B A B C psychology वाले भी एलिजिबल हैं for the post of counsellors, ठीक है। काउंसलर्स लिखा है, यानी एक से ज़्यादा पोस्ट रहेंगी काउंसलर्स की, इसलिए ऐसे यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है। और पोस्ट भी है, आप देख लेना फाइनेंशियल एग्जीक्यूटिव की। बाकी एम कॉम बी कॉम के लिए पोस्ट है वो भी आप चेक कर लीजिएगा। अब अप्लाई कैसे करना है आपको बता देता हूँ, अप्लाई करने की क्या इसकी प्रोसेस है। आपको अपना सीवी अप्लाई करने की प्रोसेस समझ लेना काफ़ी आराम से, क्योंकि ठीक है अप्लाई गलत मत करना। बाकी एक पोस्ट और कवर कर लेता हूँ आपको। देखो psychology की पी आर ओ, ठीक है, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर या फिर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट भी है, जिसमें आपने अपना बैचलर या फिर मास्टर्स करा हो, एम बी ए करा हो आपने, या फिर बी बी ए करा हो, या फिर आपने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट से मास्टर्स करा हो, या फिर आपने बैचलर या फिर मास्टर्स करा हो सोशोलॉजी से, या फिर आपने अपना बी ए या फिर बी एस सी या फिर एम ए या फिर एम एस सी करा हो psychology में, और आपके पास वन ईयर टू ईयर का एक्सपीरियंस है एच आर एडमिन वगैरह में, एग्जीक्यूटिव में या रिलेशन में, रिलेशन ऑफिसर में, तो आप पी आर ओ के लिए अप्लाई कर पाओगे। इसमें भी सैलरी 7.2 लाख पर एनम रहेगी, ठीक है। आ, यानी कि P R O public relation officer में अगर आपने मास्टर्स करा, यानी कि एम बी ए, बी बी ए या फिर सोशोलॉजी मास्टर या फिर मास्टर psychology या फिर बी ए psychology या फिर बी ए सोशोलॉजी, बट साथ में वन ईयर टू ईयर का एक्सपीरियंस है, तो आप पी आर ओ के लिए भी अप्लाई कर सकते हो इसमें। तो अच्छी पोस्ट होती है पी आर ओ, ठीक है। बाकी रजिस्टर एडमिशन की पोस्ट है, इसमें आप सिंपल ग्रेजुएशन आपने करा है तो आप रजिस्ट्रार एडमिशन में भी अप्लाई कर पाओगे। तो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज इन्होंने इसमें रखी हुई हैं। अब बात कर लेते हैं अप्लाई कैसे करना है आपको इन पोस्ट में, तो वो समझ लें एक बार, अप्लाई करने की प्रोसेस समझ लें वो, क्योंकि वो प्रोसेस बहुत ज़रूरी है अप्लाई करने की, या नहीं तो आपका फॉर्म गलत भी हो सकता है। तो to apply you will be required to submit your C V, ठीक है। अपना सीवी जो है वो दो पेज से ऊपर मत बनाना, टू पेज का अपना सीवी होना चाहिए आपका। तो आपको अपना सीवी सबमिट करना है, दो पेज का सीवी होना चाहिए आपका। और देखते हैं क्या और क्या चीज़ लिखी है उन्होंने, टू पेज का सीवी जिसमें पासपोर्ट साइज फोटो लगी हो, साथ में copies, copies of your education, ठीक है। कॉपी, कॉपीज लिखा है मतलब आपके टेन से टेन ट्वेल्थ, यू जी, पी जी या फिर एम फिल जो भी आपने करा है, उनके जितने भी मार्कशीट हैं या फिर सर्टिफिकेट हैं, उन सभी की फ़ोटोकॉपी निकालना, उनको अटैच करना और उनको वन पेज में, ठीक है, यानी कि उनको एक सेम सीरीज से लगाना सीवी के बाद, और साथ में वन पेज का आपको एक नोट भी लिखना है education, educating student in twenty first century पर। आपको एक पेज में लिखना है कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आप कैसे स्टूडेंट को एजुकेट करेंगे अपने वे से, आपको आपका क्या वे है, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आपका आप किस वे से एजुकेशन देंगे स्टूडेंट को, तो उसके ऊपर आपको एक पेज लिखना है, आप सोच समझ के लिख लेना। तो आपको अपना सीवी, आपकी डॉक्यूमेंट की कॉपीज़ और आपका education student in twenty first century पर एक पेज का आपको लिखना है, राइट करना है। इन सबको जो है आपको पीडीएफ बना के भेज देना है इस ईमेल आईडी पर H R dot H K E S N P H at the rate gmail dot com पर आपको इसे भेज देना है। और प्लीज़ ईमेल, और जब ईमेल करोगे तो लिख देना for the post of student counsellor, ठीक है, सब्जेक्ट लाइन में ईमेल की, या फिर post of public relation officer या फिर executive post of, uh, P G T psychology, तो ये सब लिख देना जिस पोस्ट अप्लाई करोगे। एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
सैलरी यहाँ पर लिखी हुई है, सैलरी एंड अलाउंसेज भी मिलेंगे are on par with seven pay commission मिलेगा आपको। मिनिमम जो मिनिमम सैलरी है आपकी वो 7.2 लाख पर एनम है मिनिमम, यानी कि मंथली आपकी 60,000 हो जाती है। 7.2 लाख पर एनम अगर मैं लगाता हूँ तो मंथली 60,000 आपकी सैलरी, 60,000 के करीब आपकी मंथली सैलरी बनती है। तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। ऑल इंडिया की वैकेंसी है, तो मिनिमम सैलरी है, इससे आप भी आपकी जा सकती है। आप जैसा आपका एक्सपीरियंस होगा तो वो आपको 8 लाख के करीब आपकी सैलरी हो सकती है, ठीक है। वैकेंसी में आ, देखो सैलरी अच्छी है तो आप बाहर के भी कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सैलरी आपको अगर 60,000 के करीब सैलरी मिल रही है तो आप ऑल इंडिया में कहीं भी जॉब कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। आ, स्कूल कहाँ का है बात लेते हैं। ये स्कूल का आपका इंफ्रास्ट्रक्चर देख सकते हो आप, एच की H K E S N P S national public school, जो आपका बेंगलोर में आपका ये स्कूल है बेंगलुरु में। बट अगर आपको पे 7.2 लाख पर एनम की मिल रही है तो बेंगलुरु जाने में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा खासा आपका एक्सपीरियंस बनेगा, फ्रेशर्स एलिजिबल है, कोई भी फीस नहीं है, आ, और इंटरव्यू होगा आपका, इसमें रिटन एग्जाम है नहीं, तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो नहीं हो सकती, जिसमें आपकी psychology, sociology, B A psychology, B A sociology सभी एलिजिबल हैं फ्रेशर्स। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बी ए के बेसिस पर आपको 7.2 लाख पर एनम नहीं मिलता, तो यहाँ मिल रहा है तो आपको अप्लाई करना चाहिए। बाकी इंटरव्यू ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा इसके बारे में कुछ भी मेंशन नहीं है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप ये डाउनलोड करके एक बार आप खुद से पढ़ लेना क्या क्या चीज़ अगर मैं कुछ छोड़, छोड़ दिया मैंने तो आप एक बार अच्छे से देख लेना, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी अगर आप चाहो तो मैं आपको लिंक दे दूंगा इसका, टाइम एसेंट से मुझे ये मिला है पीडीएफ, तो मैं आपको सीधे टाइम एसेंट का लिंक दे दूंगा। अभी खुल नहीं रहा है तो टाइम एसेंट का मैं आपको लिंक दे दूंगा, ओपन हो गया। देखो टाइम एसेंट में ये है, आप व्यू फुल इमेज करोगे तो डाउनलोड हो जाएगा आपका। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, यहाँ से आप देख सकते हो कि आपको कैसे अप्लाई करना है। डिटेल मैंने आपको सभी बता दी है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है ये, क्योंकि आपको अच्छी खासी सैलरी मिली है और फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, B A, B S C, M A, M S C psychology. फिर से बताता हूँ मैं आपको मास्टर psychology. तो आपके पास तीन साल तीन तरह की वैकेंसी है psychology में। एक तो आपकी P G T psychology, masters psychology plus B Ed अगर आपने करा है तो, और दूसरी कौन सी है, आ, दूसरी है आपकी स्टूडेंट काउंसलर्स, बहुत सारे काउंसलर्स हैं तो काउंसलर्स लिखा है, तो उसमें आपका B A, B S C psychology करा है तो अप्लाई कर सकते हो फ्रेशर। तीसरी वैकेंसी आती है पी आर ओ या फिर एग्जीक्यूटिव, यानी कि पब्लिक रिलेशन ऑफिसर या फिर एग्जीक्यूटिव, जिसमें मास्टर्स करा है psychology में या बैचलर करा है psychology में या फिर मास्टर बैचलर करा है सोशोलॉजी में या फिर M B A, B B A, इनमें से कुछ भी करा है, लेकिन एक्सपीरियंस आपके पास 1 या 2 ईयर का है in the field of H R या एडमिन या मार्केटिंग वगैरह का, तो अप्लाई कर पाओगे पी आर ओ में भी। और अलग अलग अप्लाई करना सही पोस्ट के लिए तो अलग अलग आपको अपना फॉर्म जो है वो भेजना होगा और ईमेल, ईमेल के सब्जेक्ट लाइन में अलग अलग मेंशन करना होगा कि किस पोस्ट के लिए आप भेज रहे हो। तो कंप्लीट डिटेल मैंने आपको दे दी है। बाकी कोई क्वेरी होगी तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना। बाकी Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ भी आप मुझसे पूछ सकते हो, वहाँ भी जॉब की अपडेट आपको मिलती रहती है। बाकी वीडियो ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, वीडियो को लाइक करो, वीडियो चैनल करो सब्सक्राइब, वीडियो करो शेयर। जल्द मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।